नमस्कार दोस्तों तो फिर से आज एक नई रेसिपी में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो आज हम फिर से उपस्थित हैं एक नई और यूनिक रेसिपी लेकर। बताइए क्या है ये? बहुत से लोगों को लग रहा होगा कि मछली है। मछली नहीं है ये दोस्तों, ये सब्ज़ी ही है और ये है Ol ki sabji. ये देखिए, ये रहा ओल, देहाती ओल है ये। हमारे यहाँ इसे ओल कहा जाता है, बहुत से जगह पे इसे सूरन भी कहा जाता है। तो ये गाँव वाला है ओल, जो गाँव के खेतों में होता है वो वाला है, मार्केट वाला नहीं है। जो मार्केट में बिकता है उसका टेस्ट इससे अलग होता है और ये अलग होता है। तो इस तरह से हमने ओल को काट लिया है, छिलका सहित काट लेना है और इसे उबाल लेना है। उबालने के बाद हम इसका छिलका हटाएंगे, बहुत आसानी से हट जाता है। तो इसे उबालना है। इसमें आधे छोटे चम्मच हल्दी पाउडर, भर के एक चम्मच नमक, देखिए एक चम्मच नमक भी इसमें रख देते हैं। एक टुकड़ा नींबू का रस इसमें ऐड करना है ताकि जो गांव वाला ओल में खराश होता है ना, वो नींबू रखने की वजह से कम हो जाएगा। तो तब तक हम लहसुन का पेस्ट बना लेते हैं। एक पोटली लहसुन को छील के इसका पेस्ट बना लेंगे, सिर्फ लहसुन का पेस्ट है ये। अब हम आगे का मसाला पीस लेते हैं। तो सरसों का मसाला बनाना है तो दो बड़े चम्मच सरसों ले लेते हैं। इस तरह के चम्मच से दो चम्मच सरसों ले लेना है। एक छोटे चम्मच काली मिर्च, एक छोटे चम्मच जीरा और एक चम्मच मीडियम चम्मच से धनिया। इन सभी को हमें पीस लेना है। ये देखिए ओल भी उबल चुका है, इसका ठंडा हो गया है। अब हम इसे इसका छिलका हटा लेते हैं। देखिए कितनी आसानी से छिलका इसका हट जा रहा है। तो सारे ओल से हम एक एक करके छिलका हटा लेंगे। अब हमें इसमें मसाले मिक्स करना है इसे फ्राई करने के लिए। तो दो छोटे चम्मच लहसुन का पेस्ट, एक छोटे चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटे चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक एक चम्मच जो सरसों वाला पेस्ट बनाए हैं उसमें से एक चम्मच ले लेते हैं। अब हमें इसमें एक बड़े चम्मच बेसन ऐड करना है। फ्रेंड्स 500 ग्राम के आसपास हमारा ओल था, उसी के अकॉर्डिंग हम इसमें थोड़ा थोड़ा बेसन मिक्स करेंगे। ज़्यादा बेसन हमें इसमें नहीं मिलाना है, हल्का हल्का बेसन लगा रख लेते हैं। इधर तब तक कढ़ाई चढ़ा देते हैं गर्म होने के लिए। इसमें तेल रख देते हैं ताकि ये अच्छे से गर्म हो जाए। हमें इसमें ओल को फ्राई करना है और हम इधर तब तक मसाले को मिला लेते हैं। तो सारे मसाले को अच्छे से ओल में मिक्स कर लेंगे। इस तरह से मिक्स कर लिए हैं। हल्के हाथों से उबला हुआ ओल है, टूटे ना, इसीलिए हमें हल्के हाथों से इसे मिक्स करना है। तेल गरम हो चुका है। एक एक करके सारे ओल को तेल में रख के फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई करना है हमें, इसे अच्छे से ब्राउन करके निकालना है।
मीडियम फ्लेम पर हमें इसे अच्छे से फ्राई करना है ओल को। एक एक करके सारे ओल को हम फ्राई करके निकाल लेंगे। और जो मसाला हमने अलग अलग रखा है, सारे मसाले को इकट्ठा कर लेते हैं। ये सरसों वाला पेस्ट है। इसमें एक चम्मच हल्दी पाउडर, दो से तीन चम्मच लाल मिर्च पाउडर। हमारा मिर्ची ज़्यादा तीखा नहीं है, इसलिए हम थोड़ा ज़्यादा ले ले रहे हैं। और वो जो अलग से जो लहसुन का पेस्ट बना के रखा है, उसे भी इसी में मिक्स कर लेते हैं, ताकि सारे मसाला इकट्ठा रहे तो भूनने में ठीक रहेगा। फ्रेंड्स, इधर ओल भी फ्राई हो चुका है तो सारे ओल को देखिए कितना अच्छा फ्राई हो गया है। अच्छे से हमें इसे उलट पलट कर फ्राई कर लेना है। फ्राई हो चुका है तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। सारे ओल को इसी तरह से हम फ्राई करके निकाल लेंगे। देखिए ओल कितना अच्छा फ्राई हो चुका है। इस तरह से सारे ओल को फ्राई कर लिए हैं। डीप फ्राई करना है ताकि अच्छे से ब्राउन हो जाए इस तरह से। अब हम आगे का जो मसाला बनाना है उसको शुरू करते हैं। मसाला पकाना शुरू करते हैं। उसी तेल में जिसमें ओल फ्राई किए थे, एक छोटे चम्मच मेथी के दाने, एक छोटे चम्मच सरसों, ये सब चटक जाए तो हमने जो मसाला रखा है उसे इसमें ऐड करेंगे। सारे मसाले इसमें रख लिए हैं। अब हमें मसाला भूनना है। इस प्लेट में थोड़ा सा पानी रख के इसमें रख लेते हैं। बहुत सारा मसाला लगा हुआ था इसमें। तो इसे मीडियम फ्लेम पर हमें पकाना है। इसमें नमक ऐड कर लेना है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग हम इसमें नमक ऐड कर लेंगे। बिल्कुल मीडियम फ्लेम करके मसाले को बहुत अच्छे से पकाना है। सरसों का मसाला जो होता है तीखापन नहीं रहे। टमाटर एक बड़े साइज़ का टमाटर था, उसे बारीक काट कर इसमें रख लिए हैं। इसे भी हमें अच्छे से इसमें गलाना है। ढक के मीडियम फ्लेम पर हमें इसे सात से आठ मिनट अच्छे से पका लेना है ताकि टमाटर भी इसमें अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए, इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। मसाला भून चुका है, अब हमें इसमें पानी ऐड करना है। तो चलिए इसमें पानी मिक्स कर लेते हैं। इसमें पानी रख लिए हैं। पानी में अच्छे से उबाल आ जाए तो इसे दो चार मिनट के लिए हम छोड़ देते हैं ताकि इसमें अच्छे से उबाल आ जाएगा, तब हम इसमें ओल ऐड करेंगे। उबाल आ चुका था तो हमने इसमें ओल को रख दिया है। दो से तीन मिनट तक हमें इसमें उबलने देना है ओल को, ताकि जो मसाले हैं ओल के अंदर तक सेट हो सके। तो इसे अच्छे से पका लेंगे।
देखिए फ्रेंड्स, अब हमें इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी ऐड करनी है। कसूरी मेथी ऐड कर लेते हैं। गैस का फ्लेम अब हमें कर देना है बंद और सब्ज़ी को होने देना है ठंडा। 10 से 15 मिनट सब्ज़ी ठंडा हो जाए, उसमें उसके बाद हमें इसमें
एक बड़ा टुकड़ा नींबू का रस निकाल लेना है।
और उसमें डाल देना है। तो दो चम्मच के करीब हमने नींबू का रस निकाल लिया है। इसे भी हम सब्ज़ी में मिला लेते हैं। इससे जो थोड़ा बहुत खराश होगा वो ख़त्म हो जाएगा और सब्ज़ी बहुत टेस्टी लगेगा। दो चम्मच के करीब नींबू का रस इसमें मिला दिए हैं, इसे अच्छे से मिक्स कर देते हैं। सब्ज़ी हमारा तैयार है। तो आप ट्राई कीजिए, आपको पता चलेगा टेस्ट कैसा है। देखने में तो बहुत ही अच्छा लग रहा है, खाने में बनाने के बाद ही पता चलेगा। और वो जो मार्केट वाला ओल होता है, हमने उसका भी सब्ज़ी शेयर किया है। उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऐड कर देंगे, आप फ्रेंड्स देख लेना। कौन सा सब्ज़ी ज़्यादा टेस्टी है, ज़्यादा अच्छा है, ट्राई करना और कमेंट में हमें बताना फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आपके यहाँ ओल को क्या कहा जाता है, आप ये भी कमेंट में बताना। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आप चैनल में नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए।